बच्चों देखो ज्ञान बढ़ाओ, पढ़ते जाओ बढ़ते जाओ। शिक्षा दर्शन। जी हाँ, पढ़ाई के साथ मस्ती भी। यह शिक्षा विभाग Rajasthan सरकार द्वारा बच्चों को टीवी के माध्यम से पढ़ाई का अपना एक अनूठा रोचक कार्यक्रम डीडी Rajasthan पर प्रसारित किया जा रहा है, जिसे सभी डीटीएच व केबल नेटवर्क के माध्यम से देखा जा सकता है। नाम है शिक्षा दर्शन। इसके अंतर्गत आप कक्षा एक से बारह तक वीडियो के माध्यम से अध्ययन कर सकते हैं। इस कार्यक्रम में आपको घर बैठे सप्ताह के प्रथम पाँच दिन सभी विषयों की विषय वस्तु अत्यंत रोचक तरीके से समझाई जाएगी तथा प्रत्येक शनिवार को विभिन्न क्षेत्रों जैसे करियर, क्राफ्ट, कला, जीवन कौशल से संबंधित जानकारी के साथ साथ मनोरंजक कहानियों व कठपुतली के खेल का भी आनंद ले सकेंगे। Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद Udaipur के तत्वावधान में इस कार्यक्रम के अंतर्गत कक्षा एक से बारह तक के लिए प्रतिदिन सवा तीन घंटे के लिए शैक्षिक प्रसारण किया जा रहा है, जिसमें कक्षा नौ से दस के लिए साढ़े बारह से डेढ़ बजे तक तथा कक्षा ग्यारह एवं बारह के लिए डेढ़ से ढाई बजे तक तथा कक्षा एक से पाँच के लिए तीन से साढ़े तीन बजे तक एवं कक्षा छः से आठ के लिए साढ़े तीन से सवा चार बजे तक शैक्षिक कार्यक्रम प्रसारित होगा।
बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा 11 में अर्थशास्त्र विषय में निर्धनता, गरीबी की अवधारणा व कक्षा 12 लेखाशास्त्र विषय में बंद साझेदारी, बही खातों में समायोजन तथा हिंदी विषय में कुंवर नारायण भाग दो।
बच्चों, आज हम चर्चा करने जा रहे हैं इकोनॉमिक्स की थर्ड यूनिट, जिसका नाम है भारतीय अर्थव्यवस्था में वर्तमान चुनौतियाँ। यानी भारत की अर्थव्यवस्था के सामने वो कौन-कौन सी चुनौती है जिसकी वजह से हम अपना लक्षित उद्देश्य प्राप्त नहीं कर पा रहे। और इसमें आज हम बात करेंगे चैप्टर नंबर फोर, जिसका नाम है पुवर्टी यानी निर्धनता। बिल्कुल, भारत की अर्थव्यवस्था में जो बाधकता का काम कर रही है उसमें एक कारण गरीबी भी है, क्योंकि गरीबी की वजह से ही भारत में बेरोजगारी का स्तर बढ़ा है, जनसंख्या वृद्धि हुई है, अशिक्षा, अनपढ़ता बहुत से कारण हुए हैं। क्योंकि आज भारत में, आज भी भारत की वन तिहाई परसेंट एक तिहाई आबादी बीपीएल रेखा से नीचे जीवन यापन कर रही है और इसी वजह से कहीं ना कहीं वो लोग पिछड़े हुए हैं और हमारी अर्थव्यवस्था को बाधकता का रूप, बाधक के रूप में काम कर रहे हैं। तो बच्चों, आज हम बात करेंगे निर्धनता पे। देखिए, भारत को धनी राष्ट्र की श्रेणी में गिना जाता था। अंग्रेजों के आगमन से पहले भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था। बिल्कुल ये बात बिल्कुल सही है, क्योंकि उस समय हम सक्षम थे, स्वतंत्र थे और एक अच्छी स्थिति में थे। अंग्रेज जब भारत में आए तो उन्होंने यहाँ पे फूट डालो राज करो की नीति से यहाँ पे शासन किया और शासन के नाम पे उन्होंने शोषण किया। यानी 200-250 साल तक उन्होंने अपने हित पे ही काम किया। यही कारण था कि भारत की अर्थव्यवस्था गतिहीन हो गई, पिछड़ गई और उसी उसी प्रभाव से भारत में कहीं ना कहीं उसी का एक परिणाम था, दुष्प्रभाव था कि भारत में निर्धनता भी बढ़ी, क्योंकि हमारे पास पर्याप्त संसाधन नहीं रहे, सामाजिक रूप से विकास नहीं हो पाया और यही कारण था कि आज भी भारत की एक तिहाई आबादी गरीबी की ओर है। लेकिन फाइनली पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जब देश आज़ाद हुआ और आज़ादी का सब तरफ चारों तरफ जश्न था, उस दौरान देश की राजधानी नई दिल्ली के लाल किले के प्राचीर से देश को संबोधित करते हुए देश के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भी एक बहुत बड़ी बात कही, क्योंकि उनके लिए सबसे बड़ी विकट समस्या थी कि दो सौ ढाई सौ साल तक हमने अंग्रेजों के अधीन रहे और एक लंबे संघर्ष के बाद हमारे स्वतंत्रता सेनानियों के त्याग और बलिदान के बाद हमने स्वतंत्रता प्राप्त करी, स्वतंत्रता का हमने जश्न मनाया, लेकिन इस समस्या का समाधान कैसे किया जाए। लेकिन इसी के साथ उन्होंने देश को संबोधित करते हुए कथन कहा, वो कथन क्या है उसे बड़े ध्यान से सुनते हैं बच्चों। उन्होंने कहा कि स्वतंत्रता प्राप्ति तो एक कदम मात्र है जो कि हमारे लिए एक विजय उत्सव के रूप में एक अच्छे सुअवसर प्रदान करेगा, क्योंकि अब हम स्वतंत्र हो चुके हैं, अब हम पराधीन नहीं हैं, अब हम पराधीन हो चुके हैं, हम उनके अधीन नहीं हैं, हम अपनी इच्छा से स्वतंत्र रूप से काम कर सकते हैं, अपने टारगेट अचीव कर सकते हैं। और ये तभी संभव है जब हम गरीबी, बेरोजगारी, अशिक्षा, इन सबका उन्मूलन करें, इनका पूरी तरह से इनका खात्मा करें, इनको समाप्त कर दें, क्योंकि ये भी हमारी अर्थव्यवस्था में एक बाधकता का काम करेंगे। क्योंकि इससे पहले जो हमारी अर्थव्यवस्था में बाधक का काम थे वो अंग्रेजी थे, क्योंकि वो हमारे विकास पे काम नहीं कर रहे थे, उन्होंने अपना स्वार्थ सिद्ध किया था, उनसे तो हम फ्री हो गए। लेकिन अब हमारे सामने सबसे बड़ा उद्देश्य था कि भारत की अर्थव्यवस्था को उस मुकाम तक पहुंचाया जाए ताकि उस मुकाम तक पहुंचाया जाए ताकि हम पूरे वैश्विक स्तर पे अपने आप को साबित कर सके, और तभी हमारे देश के व्यक्तियों के आय में वृद्धि होगी, जीवन स्तर में वृद्धि होगी, उनके ज्ञान में भी वृद्धि होगी। और ये तभी संभव है जब हम आर्थिक नियोजन करें। लेकिन कहीं ना कहीं इसमें सबसे बड़ा जो बाधक था वो निर्धनता था। तो यहाँ पे उन्होंने कहा कि स्वतंत्रता प्राप्ति तो एक कदम मात्र है जो कि एक सुअवसर का आरंभ होगा, और अभी हमें बहुत सी महान उपलब्धि अभी अर्जित करनी है। विजयोत्सव हमारी प्रतीक्षा में जो हमें अचीवमेंट लेने हैं, लेकिन ये तभी संभव होगा जब निर्धनता, अज्ञानता, रोग और बहुत से जो असमानता है उन सबका हम क्या करें, उन्मूलन करें, तब जाके ये उत्सव माना जाएगा, तब जाके ये उसका उत्सव माना जाएगा। तो ये बात नेहरू जी ने कही, बहुत इंपॉर्टेंट बात थी। अब बात करते हैं निर्धनता किसे कहते हैं। लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा ये तभी संभव था जब हम इन चीजों पे काम करें। लेकिन एक सबसे बड़ी समस्या की बात थी कि पूरे विश्व में निर्धन आबादी का पांचवा हिस्सा भारत में निवास करता है। यानी अगर हम बात करें तो करीब 30 करोड़ भारतीय गरीब है। ये एक बहुत बड़ा दिलचस्प आंकड़ा है और यही हमारी कहीं ना कहीं हमारी अर्थव्यवस्था में बाधक के रूप में काम कर रहा है। ये हमारी अर्थव्यवस्था को नुकसान पहुंचाने का काम कर रहा है, क्योंकि गरीबी के कारण ही अशिक्षा, रोग, कुपोषण, बेरोजगारी, जनसंख्या वृद्धि, बहुत से कारण भी उत्पन्न होते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा समस्या है, यही हमारे लिए एक वर्तमान में एक बहुत बड़ी चुनौती भी है।
देखिए, गरीबी की अगर हम बात करें तो किस तरह से भारत में बहुत से परिवार दो टाइम के खाने के लिए बैठे रहते हैं, वो पर्याप्त रूप से उनको खाना नहीं मिल पा रहा, उनके पास पर्याप्त मात्रा में संसाधन नहीं पहुँच पा रहे हैं, रोटी कपड़ा मकान के लिए वो तरस रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये एक बहुत बड़ी समस्या है। तो बच्चों, आज हम पहले बात करते हैं concept of concept of poverty पे, गरीबी की अवधारणा पे। गरीबी किसे कहते हैं ये एक जानना जरूरी है। तो गरीबी एक सामाजिक अवस्था होती है, गरीबी एक सोशल स्टेज होती है, एक सामाजिक अवस्था होती है, एक ऐसी सोशल सिचुएशन होती है जिसमें समाज का एक वर्ग अपनी मूलभूत, अपनी अनिवार्य, अपनी आधारभूत आवश्यकता को पूरा नहीं कर पाता है, बुनियादी आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर पाता है, वो न्यूनतम जीवन स्तर से भी नीचे जीवन यापन कर रहा है, उसको हम गरीब कहेंगे। यहाँ पे मूलभूत आवश्यकता से मतलब है कि वो रोटी, कपड़ा, मकान, यानी दो टाइम का खाना अर्जित नहीं कर पा रहा, पर्याप्त रूप से कपड़े नहीं प्राप्त करने पा रहा और रहने के लिए छत प्राप्त नहीं कर पा रहा। अगर ये वो आवश्यकताएं पूर्ण नहीं कर पा रहा है तो हम उस वर्ग के लोगों को निर्धन के रूप में काउंट करेंगे, निर्धनता की श्रेणी में शामिल करेंगे। तो गरीबी किसे कहते हैं ये आपके समझ में आ गया बच्चों। गरीबी वह सामाजिक अवस्था होती है जिसमें समाज का एक वर्ग अपनी बुनियादी आवश्यकता को पूरा नहीं कर पाता है। तो रोटी, कपड़ा, मकान के आधार पर हम गरीबी को काउंट करते हैं और इसे ही गरीबी की निरपेक्ष अवधारणा कहते हैं। देखिए, गरीबी वैसे दो प्रकार की होती है, एक होता है मन से गरीब और एक वास्तविक रूप गरीब। देखिए, गरीबी क्या है ये हमें जानना है, तो बच्चों बड़े ध्यान से समझना। गरीबी को समझाने के लिए इसे इसके दो कॉन्सेप्ट दिए गए, एक तो है एब्सोल्यूट पॉवर्टी कॉन्सेप्ट और एक है, एक है रिलेटिव पॉवर्टी कॉन्सेप्ट, यानी निरपेक्ष गरीबी और सापेक्ष गरीबी। देखिए, विकसित देशों में सापेक्ष गरीबी पाई जाती है, जबकि निर्धन और विकासशील राष्ट्रों में निरपेक्ष गरीबी पाई जाती है। अब बात करते हैं निरपेक्ष गरीबी किसे कहते हैं। देखिए, निरपेक्ष गरीबी गरीबी की वास्तविक अवधारणा होती है। ये वो एक्चुअल सिचुएशन होती है जिसमें व्यक्ति रियल में अपनी आधारभूत, अपनी मूलभूत और अनिवार्य आवश्यकता को पूरा नहीं कर पाता है, क्योंकि हर व्यक्ति को पर्याप्त मात्रा में भोजन चाहिए, पोषण चाहिए, रहने के लिए, पहनने के लिए उसको कपड़ा चाहिए और रहने के लिए उसको मकान चाहिए। अगर यह भी वह अर्जित नहीं कर पा रहा है तो रियल में वो वास्तविक रूप से गरीब है और इसे ही गरीबी की निरपेक्ष अवधारणा कहते हैं। अब सापेक्ष गरीबी किसे कहते हैं? देखिए, ये एक मानसिक अवधारणा है, ये वास्तविक नहीं है, ये मन का गरीब है और ये, ये इस, इसका समाधान संभव भी नहीं है। तो सापेक्ष गरीबी एक मानसिक गरीबी है। मानसिक कैसे? क्योंकि ये एक आय की विषमता से उत्पन्न होती है। जैसे अमीर और अमीर, गरीब और गमीर, गरीब हो रहा है। आपने देखा होगा हम सब लोगों की प्रति व्यक्ति आय भी अलग है, हमसे भी कई ऊपर लोग कमा रहे हैं, हमसे भी कई लोग कम कमा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं हम भी गरीब है क्योंकि उसकी तुलना में हम गरीब है। जैसे बात करें, ए साल के 20 लाख कमाता है, बी साल के 15 लाख कमाता है, तो बी ए की तुलना में गरीब है क्योंकि ये सापेक्ष गरीब है। ये एक मानसिक अवधारणा है क्योंकि यहाँ पे आय की विषमता है, आय का अंतर है, क्योंकि बी ए के तुलना में आय अर्जित नहीं कर पा रहा है। और इसी से आपने देखा होगा समाज में तीन वर्ग बन गए, निम्न वर्ग, मध्यम वर्ग और उच्च वर्ग। उच्च वर्ग हमसे आगे है, हम मध्यम वर्ग है, हमसे भी नीचे बहुत से लोग हैं, और ये, ये क्राइटेरिया बन गया। तो ये एक सापेक्ष गरीबी में आता है और ये हर देश में पाई जाती है। और स्पेशली अगर हम बात करें तो विकसित देशों में हमें सापेक्ष गरीबी की उदाहरण मिलेंगे क्योंकि वहां पे हर व्यक्ति आधारभूत आवश्यकता तो प्राप्त कर पा रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं वह सबकी तुलना में आय में पीछे है, कहीं ना कहीं उनमें आय की असमानता है, इसलिए वापस सापेक्ष गरीबी देखने को मिलती है। तो गरीबी को समझने में आपको कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा कि गरीबी को दो कॉन्सेप्ट में बांटा गया है, रिलेटिव कॉन्सेप्ट और एब्सोल्यूट कॉन्सेप्ट। भारत में एब्सोल्यूट कॉन्सेप्ट पाया गया है, जिसे गरीबी की वास्तविक अवधारणा कहते हैं, क्योंकि इसमें व्यक्ति अपनी बुनियादी आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर पाता है। भारत में गरीबी का आकलन निरपेक्ष गरीबी के आधार पर किया जाता है और भारत में यह गरीबी का आकलन योजना आयोग करता है। ध्यान रखिएगा, भारत में गरीबी के बारे में जो डिटेल कैलकुलेट करता है, डेटा जारी करता है, उन पर रिसर्च करने वाली जो संस्था है, गवर्नमेंट संस्था है, वो है योजना आयोग। लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा, 1 जनवरी 2015 से योजना आयोग को समाप्त कर दिया गया और इसकी जगह नीति आयोग का गठन हो चुका है। बच्चों बड़े ध्यान से समझना, ये इंपॉर्टेंट है कि अब योजना आयोग की जगह ये कार्य कौन करता है, नीति आयोग करता है। अच्छा, नीति आयोग का पूरा नाम है नेशनल इंस्टीट्यूशन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया आयोग, यानी राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान। बताना चाहूंगा पैंसठ साल पुराने इस आयोग को समाप्त करके नीति आयोग का गठन किया गया है। योजना आयोग, जिसे इंग्लिश में हम प्लानिंग कमीशन कहते हैं, पीसी कहते हैं, इसकी स्थापना पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास को हुई थी। बच्चों ये भी ध्यान रखना, ये एडिशनल पॉइंट बता रहा हूं, जो भी आपको ध्यान रखना होगा कि भारत में ये एक अखिल भारतीय संस्था है, केंद्रीय स्तर की संस्था है, जो कि गरीबी संबंधी आंकड़े एकत्र करती है, आर्थिक नियोजन संबंधी कार्य करती है। लेकिन पैंसठ साल पुरानी इस आयोग को समाप्त करके मोदी सरकार के द्वारा नीति आयोग का गठन कर दिया गया है। तो वर्तमान में गरीबी का आकलन कौन करती है, नीति आयोग करती है। भारत में निर्धनता के लिए जो रेखा रखी गई है, यानी बीपीएल, बिलो पॉवर्टी लाइन, यानी गरीबी रेखा से नीचे के लोग। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि भारत में विश्व की करीब कुल निर्धन जनसंख्या का पांचवीं आबादी यहाँ निवास करती है, यानी भारत का हर छठा नागरिक गरीब माना गया है। साथ ही बात करें, भारत में करीब 30 करोड़ लोग गरीब रेखा से नीचे हैं। तो गरीबी रेखा का मतलब है कि वह, वह व्यक्ति जो अपनी बुनियादी आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर पा रहे, न्यूनतम जीवन स्तर जो हमें प्राप्त करना है अगर वह, हम वो पूरा नहीं कर पा रहे तो हमें बीपीएल श्रेणी में काउंट किया जाएगा, यानी बिलो पॉवर्टी लाइन के अंडर माना जाएगा। तो भारत में बीपीएल के बारे में बात करें तो बीपीएल की जो गणना की जाती है वो गरीबी की निरपेक्ष अवधारणा के आधार पर की जाती है, जो कि गरीबी की वास्तविक अवधारणा है। और यहाँ पे हम इसकी गणना कैलोरी के आधार पर करते हैं, कैलोरी ऊर्जा के आधार पर करते हैं। ध्यान रखिएगा, क्योंकि पोषण को ही हमने यहाँ महत्वपूर्ण आधार माना है। और योजना आयोग के अनुसार इसके भी कैलकुलेट करने के लिए हमने पैमाना दिया है। योजना ने इसका पैमाना गरीबी ग्रामीण क्षेत्रों के लिए तो चौबीस सौ कैलोरी और चौबीस सौ कैलोरी प्रतिदिन प्रति व्यक्ति प्राप्त करना आवश्यक है, और शहरी क्षेत्र के लिए इक्कीस सौ कैलोरी प्रतिदिन प्रतिदिन प्रति व्यक्ति प्राप्त करना आवश्यक है। यानी ध्यान रखना, यहाँ पर गरीबी का जो मूल्यांकन किया गया है कि गरीबी किसको माने, इसके लिए हमने पोषण के आधार पर कैलोरी ऊर्जा को इंपॉर्टेंट माना है। ध्यान रखिएगा, कैलोरी ऊर्जा को हमने इंपॉर्टेंट माना है और ये योजना आयोग ने माना है, क्योंकि भारत में गरीबी का आकलन योजना आयोग करता है, वो निरपेक्ष अवधारणा के आधार पर करता है, यानी गरीबी की वास्तविक अवधारणा के आधार पर गरीबी का मूल्यांकन किया जाता है। और यहाँ पे हम इसका मूल्यांकन कैलोरी ऊर्जा के आधार पर करते हैं। बा-, वही बात करें, भारत की आबादी को दो भागों में डिवाइड किया है, ग्रामीण और शहरी, यानी अर्बन आबादी और रूरल आबादी की बात करें तो अर्बन एरिया और रूरल एरिया के हिसाब से बात करें तो शहरी क्षेत्र के लिए इसमें रखा गया है 2100 कैलोरी प्रति व्यक्ति प्रतिदिन दिन प्राप्त करना आवश्यक है और ग्रामीण क्षेत्र के लिए इसमें रखा गया है 2400 कैलोरी प्रतिदिन प्रति व्यक्ति प्राप्त करना आवश्यक है। अगर कोई व्यक्ति अगर इससे कम कैलोरी ऊर्जा प्राप्त कर रहा है, इसका मतलब वह गरीब है। बिल्कुल इसका सीधा सीधा संबंध व्यक्ति की मूलभूत आवश्यकता से भोजन से रिलेटेड है, क्योंकि जब उसको पर्याप्त मात्रा में भोजन नहीं मिलेगा, पोषण नहीं मिलेगा तो कहीं तो वह काम नहीं कर पाएगा और वह गरीब है। क्योंकि व्यक्ति, हम लोग कमाते किस लिए? खाने के लिए कमाते हैं, हम लोग एक स्वस्थ जीवन के लिए कमाते हैं, स्वस्थ काया के लिए कमाते हैं, निरोगी जीवन के लिए कमाते हैं, और इसलिए सबसे बड़ा आधार पोषण से रखा गया है और पोषण में हमने इसको कैलोरी में हमने मेजरमेंट किया है। तो ध्यान रखना, योजना आयोग गरीबी का जो मूल्यांकन करता है वो कैलोरी ऊर्जा के माध्यम से करता है। इसलिए बच्चों ये प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि योजना आयोग गरीबी की मूल्यांकन कौन सी अवधारणा के आधार पर करता है, तो ध्यान रखना निरपेक्ष अवधारणा के आधार पर करता है और यहाँ पे हम मूल्यांकन कैलोरी ऊर्जा के आधार पर करते हैं, जिसे दो भागों में डिवाइड किया गया है। शहरी क्षेत्र के लिए 2100 कैलोरी रखा है और ग्रामीण क्षेत्र के लिए 2400 कैलोरी रखा है। प्रति व्यक्ति प्रतिदिन ऊर्जा प्राप्त करना आवश्यक है। अगर कोई व्यक्ति इससे कम प्राप्त कर रहा है तो उसे गरीब माना जाएगा। क्या माना जाएगा बच्चों? गरीब माना जाएगा। वही बात करें भारत में प्रारंभ में गरीबी और बेरोजगारी के जो आंकड़े वो कौन एकत्र करता है, तो ये आंकड़े एनएसएसओ एकत्र करता है। ध्यान रखना, जिसका पूरा नाम है नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन, यानी और उन्नीस सौ अस्सी में इसका नाम बदलकर नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस कर दिया गया, यानी राष्ट्रीय भारत प्रतिदिन सॉरी राष्ट्रीय प्रतिदिन सर्वेक्षण का संगठन कर दिया गया, ध्यान रखिएगा, जो कि ये आंकड़े एकत्र करता है। लेकिन अभी 2019 में इसका नाम बदलकर एनएसओ कर दिया, यानी वर्तमान में भारत में गरीबी तथा बेरोजगारी के जो आंकड़े हैं वो कौन सी संस्था एकत्रित करती है, तो बच्चों ध्यान से समझना, national sample sample office, national survey, national statistical organisation करता है, ध्यान रखिएगा। इससे पहले ये काम नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस करता था, ध्यान रखिएगा, लेकिन वर्तमान में कौन कर रहा है, अब एनएसओ कर रहा है। वही बात करें आजादी के बाद हमने निर्धन जन अनुपात का आकलन करने के लिए कई प्रयास करे। इसके लिए उन्नीस सौ बासठ में योजना आयोग के द्वारा एक अध्ययन दल भी गठित किया गया, जो कि भारत के ग्रामीण और क्षेत्रीय देश क्षेत्रीय स्तर पर इस पे अवलोकन करेगी, दौरा करेगी, अध्ययन करेगी और रिपोर्ट प्रस्तुत करेगी। और इसके लिए योजना आयोग ने कई प्रयास भी किए और इसीलिए हमने यहाँ पे बहुत सी समितियों का गठन भी किया। गरीबी को रोकने के लिए, रोकथाम करने के लिए, उसका उन्मूलन करने के लिए भारत सरकार के द्वारा प्रयास किए गए और इस पर पहली बार जो जोर दिया गया तो वो पांचवी पंचवर्षीय योजना में दिया गया। तो देखिए ध्यान रखना, भारत के आर्थिक कल्याण, उत्थान और विकास के लिए हमने नियोजित अर्थव्यवस्था को अपनाया, पंचवर्षीय योजना के मॉडल को अपनाया, रूस की अर्थव्यवस्था को अपनाया और इसके लिए हमने काम करना भी शुरू किया। लेकिन पहली बार वो कौन सी योजना थी जिसमें हमने गरीबी उन्मूलन पे काम किया? तो बच्चों ध्यान रखना, पांचवी पंचवर्षीय योजना थी जिसपे हमने गरीबी उन्मूलन पे काम किया। ध्यान रखिएगा कौन सी पंचवर्षीय योजना थी? गरीबी उन्मूलन। लेकिन गरीबी को रोकने के लिए, देश में स्वरोजगार को, स्वरोजगार को बढ़ावा देने के लिए, देश के युवाओं को रोजगार देने के लिए, प्रेरित करने के लिए छठी योजना में काम किया था। तो ध्यान रखना, गरीबी को रोकने के लिए छठी योजना में हमने स्वरोजगार का लक्ष्य रखा और एक महत्वपूर्ण कार्यक्रम था जिसके तहत हमने बहुत से ग्रामीण कार्यक्रम भी चलाए। तो छठी योजना में हमने बहुत से ग्रामीण कार्यक्रम चलाए ताकि ग्रामीण बेरोजगारों को रोज़गार मिल सके और कहीं ना कहीं निर्धनता की मात्रा को कम किया जाए। वो कौन कौन से कदम उठाए, वो कौन कौन से कार्यक्रम थे, योजनाएँ थी, उस पर हम बात करते हैं। तो देखिए, पहला था NRP, national rural employment programme, यानी राष्ट्रीय ग्रामीण स्वरोजगार प्रोग्राम। वही दूसरी बात करें IRDP, integrated rural development programme चलाया गया, समन्वित ग्रामीण विकास कार्यक्रम चलाया गया, ट्राइजम चलाया गया और ऐसे ही डकरा चलाया गया। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण प्रयास थे जो कि ग्रामीण क्षेत्र में रोज़गार प्रदान करने के लिए थे, निर्धनता को कम करने के लिए थे, जो कि हमने छठी पंचवर्षीय योजना में महत्वपूर्ण कदम उठाए। मैं आपको बताना चाहूंगा, आईएनसी, इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रधानमंत्री, देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के द्वारा पांचवें लोकसभा चुनाव के दौरान उन्नीस सौ इकहत्तर में उन्होंने गरीबी हटाओ देश को बचाओ ये नारा दिया था, ध्यान रखना। और इसी नारे के अंतर्गत हमने गरीबी उन्मूलन में प्रयास किए और पहली बार जो गरीबी उन्मूलन पे जो प्रयास किए वो हमने पांचवीं में किए थे, ध्यान रखना। लेकिन छठी में हमने स्वरोजगार पे काम किया, जिसके अंदर हमने कुछ प्रोजेक्ट चलाए थे, ध्यान रखना। वही गरीबी के मूल्यांकन के लिए हमने प्रति व्यक्ति यानी पर कैपिटा इनकम को हमने कॉस्ट लिविंग के आधार पर तय किया और इसके लिए हमने गणना करना शुरू किया। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको ध्यान रखना है कि वर्तमान में हम गरीबी का आकलन पीसीआई के बेस पे करते हैं। वही गरीबी को गरीबी को रोकने के लिए, गरीबी पे काम करने के लिए गरीबी निवारण दिवस मनाया जाता है, जो कि हर साल सत्रह अक्टूबर को मनाया जाता है। तो ये भी बच्चों आपको ध्यान रखना है कि गरीबी निवारण दिवस कब मनाया जाता है, हर साल सत्रह अक्टूबर को मनाया जाता है। एक बात और ध्यान रखना, यूएनओ जो कि विश्व की सबसे बड़ी संस्था है, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन, संयुक्त राष्ट्र संगठन, यानी यूएनओ के तत्कालीन महासचिव बाइडोर, ध्यान रखना बाइडोर ने गरीबी मूल्यांकन के लिए निरपेक्ष अवधारणा को जोड़ दिया। देखिए मैं आपको बताना चाहूंगा, एक्चुअल में गरीब वही है जो निरपेक्ष हो, यानी वास्तविक अवधारणा के आधार पर हो, जो मूलभूत आवश्यकता प्राप्त नहीं कर पाए, अपनी बुनियादी आवश्यकता पूरी नहीं कर पाए, न्यूनतम जीवन स्तर अर्जित नहीं कर पाए, वह गरीब माना गया। और इसी अवधारणा के आधार पर यूएनओ के महासचिव बायोडोर ने भी निरपेक्ष अवधारणा के आधार पर ही गरीबी की गणना करी और यहाँ पे उन्होंने गरीबी के मूल्यांकन का जो आधार रखा वो कैलोरी ऊर्जा रखा। तो ध्यान रखना बच्चों, यूएनओ ने भी गरीबी के लिए कौन से कॉन्सेप्ट को अपनाया, निरपेक्ष अवधारणा को, और इस यहाँ पे उन्होंने गणना का आधार क्या रखा, कैलोरी ऊर्जा। और भारत में गरीबी की गणना कौन करता है, योजना आयोग, और हमारे यहाँ पर भी वही निरपेक्ष अवधारणा के आधार पर कैलोरी ऊर्जा के माध्यम से गणना की जाती है। यूएनओ ने यहाँ पे कैलोरी ऊर्जा का एक ही पैमाना रखा, तेईस सौ कैलोरी, जबकि हमारे यहाँ योजना आयोग ने क्या रखा था, ग्रामीण क्षेत्र के लिए चौबीस सौ और शहरी क्षेत्र के लिए 2100 कैलोरी ऊर्जा प्राप्त करना आवश्यक है। अगर इससे कम इससे कम ऊर्जा प्रतिदिन प्रति व्यक्ति अर्जित नहीं कर पा रहा है तो वह गरीब है, जबकि यहाँ ऐसा नहीं है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। यूएनओ की तरफ से ये पक्ष किसने रखा था, तत्कालीन यूएनओ के महासचिव बाइडोन ने गरीबी की, की का आधार निरपेक्ष गरीबी के आधार पर रखा और उसका मूल्यांकन करने के लिए उन्होंने पैमाना रखा कैलोरी ऊर्जा को। और कोई व्यक्ति जब 2300 कैलोरी प्रतिदिन प्रति व्यक्ति अर्जित नहीं कर पा रहा है तो वह गरीब माना जाएगा।
गरीबी के आकलन के लिए पहली बार अगर हम बात करें तो UNDP, United Nation Development Programme के द्वारा भी 1999 के दौरान एचपीआई निकाला था। ध्यान रखना, यानी मानवीय गरीबी सूचकांक निकाला था, ह्यूमन पॉवर्टी इंडेक्स निकाला था, जिसे 2010 में चेंज करके एमपीआई कर दिया। ध्यान रखिएगा, बहुआयामी सूचकांक में मिला दिया गया। तो ये भी ध्यान रखना, विश्व का सबसे बड़ा जो प्रतिष्ठित संस्थान है जो आंकड़े जारी करता है वो यूएनडीपी करता है। और यूएनडीपी की तरफ से गरीबी पे कौन सा इंडेक्स निकाला जाता है, वर्तमान में एमपीआई निकाला जाता है। और इससे पता चलता है कि विश्व में कौन सा राष्ट्र सबसे ज्यादा गरीब है, किसकी कौन सी रैंक है, ये एमपीआई के थ्रू पता चलता है। तो बच्चों ध्यान रखना, नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे बात करें, वैश्विक मंच पे बात करें तो यूएनडीपी इस पे इंडेक्स जारी करता है और भारत में यह काम अब नीति आयोग करता है। भारत में गरीबी के आकलन के लिए बहुत सी समितियां समय समय पर गठित हुई, जिसमें अगर हम बात करें तो महत्वपूर्ण समितियों में जैसे लकड़ावाले समिति है, सुरेश तेंदुलकर समिति है, रंगराजन समिति है, रघुराम राजन समिति है, ऐसी बहुत सी समितियां गठित हुई है जिन्होंने गरीबी मूल्यांकन पर कार्य किए हैं। ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है कि गरीबी मूल्यांकन पे किस किसने अपने अपने काम किए। तो सबसे पहले गरीबी मूल्यांकन में काम करने वाली जो एजेंसी थी, समिति थी, वो थी लकड़ावाले समिति, उसके बाद फिर तेंदुलकर समिति आई, रंगराजन आई, और अब बात करें तो रघुराम राजन समिति। तो समय समय पर योजना आयोग के द्वारा बहुत सी समितियों का गठन किया जाता है, गरीबी का मूल्यांकन किया जाता है। भारत में अगर हम बात करें तो गरीबी मूल्यांकन करने वाली जो पहली समिति थी वो लकड़ावाले समिति थी, और लकड़ावाले समिति ने गरीबी का मूल्यांकन कैलोरी ऊर्जा के आधार पर ही किया, पोषण के आधार पर किया, और इन्हीं के फॉर्मूले को को योजना आयोग ने माना। मैं आपको बताना चाहूंगा लकड़ावाला, डीटी लकड़ावाला, जो कि योजना के तत्कालीन उपाध्यक्ष भी रहे थे, ध्यान रखिएगा, और उन्होंने ही गरीबी का मूल्यांकन कैलोरी ऊर्जा के आधार पर किया था। तो ध्यान रखना, लकड़ावाला समिति ने गरीबी का मूल्यांकन जो किया वो कैलोरी ऊर्जा के माध्यम से किया, और इसके लिए उन्होंने शहरी क्षेत्र के लिए जो जो आंकड़े लिए वो औद्योगिक शहरी औद्योगिक श्रमिक के उपभोक्ता सूचकांक लिया और उपभोक्ता लिया। वही अगर हम बात करें ग्रामीण के लिए बात करें तो ग्रामीण क्षेत्र में कृषि उपभोक्ता, कृषि श्रमिकों के उपभोक्ता मूल्य सूचकांक को उन्होंने आधार माना और इसके आधार पर कैलोरी ऊर्जा के आधार पर उन्होंने गरीबी का आकलन किया। तो ध्यान रखना, लकड़ावाला समिति ने गरीबी का मूल्यांकन कैलोरी ऊर्जा के माध्यम से किया और शहरी क्षेत्र के लिए उन्होंने औद्योगिक श्रमिक उपभोक्ता मूल्य सूचकांक लिया, और ग्रामीणों के लिए बात करें तो ग्रामीण में कृषि श्रमिक उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार पर इसको तैयार किया। लकड़ावाला फार्मूले के अंतर्गत उन्होंने राज्य, केंद्र शासित प्रदेश, शहरी और ग्रामीण क्षेत्र में उन्होंने निर्धनता की रेखाएं अलग अलग बताई। इस तरह से उन्होंने कुल 35 रेखाओं में इसे डिवाइड किया कि भारत में गरीबी का स्तर अलग अलग जगह अलग अलग रूप में है। उसके बाद अगर हम बात करें तो उनके अनुसार उन्होंने कहा कि उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में अगर हम निर्धनता रेखा से बात करें तो भारत में करीब पैंतीस पॉइंट सत्तानवे परसेंट यानी लगभग 36 प्रतिशत आबादी गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करती है, यानी बीपीएल के है, यानी जो न्यूनतम जीवन स्तर अर्जित नहीं कर पा रहे, अपनी बुनियादी आवश्यकता को पूरा नहीं कर पा रहे। और दो उनके बाद में बात करें तो 2000 में उन्होंने ये आंकड़ा 26.10 परसेंट के हिसाब से बताया। वही उनके अनुसार सबसे ज्यादा उस समय सबसे ज्यादा गरीब राज्यों में उड़ीसा था, जिसकी लगभग सैंतालीस पॉइंट पंद्रह प्रतिशत आबादी गरीबी की तरफ थी। आगे हम बात करें एनएसएसओ ने, एनएसएसओ का इकसठवां जो चक्र चलाया गया गरीबी मूल्यांकन के लिए, गरीबी आकलन के लिए, तो उनके अनुसार भारत में गरीबी की प्रतिशत दर 2004-5 में 21.8 थी, ध्यान रखिएगा। जबकि उन्नीस सौ निन्यानवे के और 2000 में जो आंकड़ा था वो इससे अलग है, ध्यान रखिएगा, इसको काउंट नहीं किया गया, ये लकड़ा वाले के तहत था। जबकि एनएसएसओ ये कहता है कि 2004-5 में भारत में गरीबी दर उस समय 21.8 थी, क्योंकि 2004-5 के लिए गरीबी का अनुपात जो था वो भिन्न भिन्न वस्तुओं के आधार पर अलग निकला था। निर्धनता रेखा पर आकलन करने के लिए दो प्रकार के प्रश्नावली तैयार की गई, इसका प्रयोग एनएसएसओ ने अपने इकसठवें चक्र में किया था। एक तो थी यूआरपी, एक थी एमआरपी। तो ध्यान रखिएगा, एमआरपी यानी मिक्स रिकॉल पीरियड और यूआरपी मतलब यूनिफॉर्म रिकॉल पीरियड। एनएसएसओ जिसे वर्तमान में एनएसएस कहते हैं, अब ये एनएसओ बन चुका है, ने अपने इकसठवें चक्र के अनुसार 2004-5 के लिए राष्ट्रीय स्तर पर निर्धनता का अनुमान लगाने के लिए यूआरपी का प्रयोग किया। देखिए यूआरपी का मतलब होता है यूनिफॉर्म रिकॉल पीरियड, यानी समान रिकॉल पीरियड। इस पे इसके अनुसार भारत में उस समय गरीबी 27.5% थी। देखिए इसके लिए उन्होंने क्या आधार लिया, उन्होंने 30 दिन का रिकॉल पीरियड लिया और उपभोक्ता के द्वारा जिन जिन वस्तुओं पे उपभोग व्यय किया जाता है उन आंकड़ों के आधार पर लिया। जबकि मिश्रित रिकॉल पीरियड यानी एमआरपी की बात करें तो उन्होंने 5 गैर खाद्य वस्तुओं को लिया, जिसमें कपड़े, जूते, टिकाऊ वस्तुएं, शिक्षा और संस्थागत दवाएं को व्यय को आधार माना और इस आंकड़ों के आधार पर तीन सौ पैंसठ दिनों के बेस पर रिकॉल पीरियड के अनुसार एकत्र किए और शेष वस्तुओं के उपभोग व्यय को उन्होंने 30 दिन के आधार पर लिया और इसके आधार पर उन्होंने निर्धनता अनुपात निकाला, जिसके अनुसार उन्होंने 21.8% आबादी को गरीब बताया। तो ये एनएसएसओ के इकसठवें चक्र में प्रयोग किया गया था। तो इसलिए बच्चों आपसे पूछा जा सकता है कि एनएसएसओ ने अपने इकसठवें चक्र में दो तरह की प्रश्नावली दी थी, जिसमें यूआरपी और एनआरपी। यूआरपी की बात करें तो ये 30 दिन के आधार पर थी, जबकि एमआरपी तीन सौ पैंसठ दिन के बेस के आधार पर थी, जो कि खाद्यान्न वस्तु को छोड़कर अन्य वस्तुओं पर आधार पर किए गए उपभोग व्यय को कैलकुलेट करके तैयार की गई थी। अब बात करते हैं सुरेश तेंदुलकर समिति, इनका भी एक अहम योगदान रहा भारत के गरीबी मूल्यांकन में। तेंदुलकर समिति के अनुसार भारत में जो गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाली जो आबादी है वो करीब सैंतीस परसेंट के आसपास है और इन्होंने गरीबी का जो मूल्यांकन किया वो उपभोग व्यय के आधार पर किया। ये इंपॉर्टेंट है। देखिए लकड़ावाला ने कैलोरी ऊर्जा के आधार पर किया था, जबकि इन्होंने उपभोग व्यय को आधार माना, एमआरपी यूआरपी को आधार माना। तो ध्यान रखिएगा, ये एक प्रश्न बच्चों आपसे पूछा जा सकता है कि गरीबी का मूल्यांकन करने वाली सुरेश तेंदुलकर समिति ने गरीबी का आकलन किसके आधार पर किया, तो उन्होंने उपभोग व्यय के आधार पर किया, यानी उपभोक्ता कौन कौन वस्तुओं पर व्यय कर रहा है, अगर वो नहीं कर पा रहा है या पर्याप्त आवश्यकता प्राप्त नहीं कर पा रहा तो वो गरीब है। विश्व बैंक ने, ने भी गरीबी के आधार पर गरीबी की कैलकुलेट करने के लिए वर्ल्ड स्तर पर विश्व विकास सूचकांक जारी किया और इस शीर्षक में उन्होंने अपनी रिपोर्ट में बताया कि विश्व में निर्धन लोगों का सर्वाधिक संख्या भारत में, यानी ये भी एक बहुत बड़ा, बहुत बड़ी समस्या है, बहुत बड़ा बिंदु है कि भारत विश्व में सबसे गरीब देशों में गिना जाता है। विश्व में सबसे ज़्यादा गरीबी की आबादी हमारे देश में निवास करती है। ये एक बहुत बड़ी समस्या हमारे लिए और ये विश्व विश्व, विश्व बैंक द्वारा जारी विश्व विकास रिपोर्ट में भी हमको मिला।
उनके अनुसार विश्व में लगभग विश्व की 1.3 अरब जो निर्धन जनसंख्या, यानी पूरे वर्ल्ड में करीब एक अरब आबादी है, इस समय करीब आठ अरब आबादी पहुँच चुकी है, तो 1.3 अरब आबादी का 36 परसेंट हिस्सा भारत में निवास करता है, ये ध्यान रखिएगा। और जिनकी आय प्रतिदिन एक डॉलर से भी कम है, यानी यहाँ पर एक व्यक्ति एक दिन में एक डॉलर से कम आय अर्जित कर पा रहा है, इसलिए लगभग 36 परसेंट आबादी हमारे यहाँ गरीब है। ये आंकड़े विश्व बैंक ने दिए थे, ध्यान रखिएगा। विश्व बैंक ने अब इस आंकड़े को बदल दिया, अब उन्होंने इसको सवा डॉलर कर दिया है प्रतिदिन, यानी विश्व बैंक ने अनुसार एक डॉलर के अनुसार अब उन्होंने इसको सुधार करते एक पॉइंट पच्चीस डॉलर रख दिया प्रतिदिन। यानी अगर भारत में कोई व्यक्ति एक दिन में एक पॉइंट पच्चीस डॉलर अर्जित नहीं कर पा रहा है तो वह गरीब माना जाएगा। तो इस तरह से हमने गरीबी की अवधारणा समझी। तो गरीबी की अवधारणा में बच्चों आपने क्या समझा? गरीब उसे कहते हैं जब समाज का एक वर्ग अपनी बुनियादी आवश्यकता को पूरा नहीं कर पाए, अपना न्यूनतम जीवन स्तर अर्जित नहीं कर पाए तो वह गरीब माना जाएगा। भारत में गरीबी का आकलन योजनाएँ करता है, वर्तमान में नीति आयोग करता है, और यहाँ पर निरपेक्ष अवधारणा के आधार पर गरीबी की का मूल्यांकन किया जाता है। वही बात करें, गरीबी की अवधारणा दो प्रकार की होती है, निरपेक्ष और सापेक्ष। जो सापेक्ष होती है वह एक मानसिक अवधारणा है, जबकि निरपेक्ष एक वास्तविक अवधारणा है। हकीकत है कि व्यक्ति अपनी अनु-, आ, अपनी आधारभूत आवश्यकता को पूरा नहीं कर पा रहा है। तो इस पार्ट में हमने गरीबी के बारे में पढ़ा, अगले पार्ट में हम पढ़ेंगे गरीबी के क्या कारण है। तब तक जुड़े रहिए मिशन ज्ञान के साथ।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा 12 में लेखाशास्त्र विषय में बंद साझेदारी बही खातों में समायोजन।
चलिए हम शुरू करते हैं आज पांचवा पाठ, जो कि बंद साझेदारी बही खातों में समायोजन, यानी कि ऐसा समायोजन जो बंद साझेदारी बही खाते, यानी ऐसे बही खाते जो बंद हो चुके हैं और इन बंद साझेदारी बही खातों में हमें समायोजन करना है। कभी-कभी हमारे पार्टनर, हमारे लेखाकार, अकाउंटेंट भूल जाते हैं कुछ व्यवहारों का लेखा करना। उन व्यवहारों का लेखा करने से पूर्व ही हमारे खाते बंद हो जाते हैं। तो उन बंद खातों में किस प्रकार से हम समायोजन करेंगे, ये देखते हैं इस पार्ट में। चलिए शुरू करते हैं पार्ट। बंद साझेदारी बही खातों में समायोजन देखेंगे आप। कभी-कभी पुस्तकें बंद करने के बाद ये ज्ञात होता है कि खातों में कुछ व्यवहारों का लेखा नहीं किया गया है। आप लोगों को मैं बता दूँ कि कई बार होता है कि कुछ व्यवहार होते हैं, उन व्यवहारों का लेखा पुस्तकों में नहीं किया जाता और इन व्यवहार के सुधार के लिए समायोजन की आवश्यकता होती है। मेरे प्यारे बच्चों, हमने पुस्तकें बंद कर दी है। पुस्तकें बंद करने के बाद हमें ज्ञात हुआ कि हमने कुछ व्यवहारों का लेखा पुस्तकों में नहीं किया है और इन व्यवहारों का समायोजन हमें करना आवश्यक है, जिसके लिए हमारे पास दो विधियां हैं। पहली विधि है एक प्रविष्टि द्वारा समायोजन, जब केवल हम एक प्रविष्टि देकर हमारे लाभ हानि खाते को, हमारे जो समायोजन है उन्हें पूरा कर सकते हैं। और दूसरा है लाभ हानि समायोजन खाता खोलकर, यानी कि प्रॉफिट एंड लॉस एडजस्टमेंट। ध्यान रहे प्यारे प्यारे बच्चों, समायोजन नियोजन खाता है लाभ हानि नियोजन, profit and loss appropriation account. ये है लाभ हानि समायोजन खाता, profit and loss adjustment account. जब एक प्रविष्टि विधि के बारे में कहा जाए आप एक प्रविष्टि विधि का प्रयोग करेंगे, और जब लाभ हानि समायोजन खाते के लिए बोला जाए आप लाभ हानि समायोजन विधि प्रयोग करेंगे। एक प्रविष्टि द्वारा समायोजन, जो साझेदारों को देना है उनके खाते में सीआर और जो उनसे वसूल करनी है उनके खाते में डीआर। यानी जो साझेदारों को देना है, साझेदारों के लिए जो क्या है इनकम, सीआर साइड में किसे दिखाया जाएगा? इनकम को, और डीआर में किसे दिखाया जाएगा? एक्सपेंसेस के लिए। जो साझेदारों के लिए इनकम है वो सीआर पक्ष में आएगी और जो साझेदारों के लिए खर्चा है वो डीआर पक्ष में आएगा। इसके लिए एक विश्लेषण तालिका तैयार की जाती है और अंत में शुद्ध प्रभाव के आधार पर एक समायोजन प्रविष्टि की जाती है, जिसमें गेनिंग पार्टनर, जो भी गेनिंग पार्टनर होता है उसे डीआर करते हैं और सेक्रीफाइंग पार्टनर है जिसे कम राशि मिली है उसे सीआर करते हैं। दूसरी विधि की ओर हम चलें तो है लाभ हानि समायोजन खाता खोलकर। प्रश्न में आपको स्पष्ट रूप से दिया होगा कि आपको एक प्रविष्टि विधि का प्रयोग करना है या लाभ हानि समायोजन खाता खोलना है। इस विधि में आपको प्रविष्टियां देनी होगी। इस विधि में आपको केवल एक प्रविष्टि, एकल प्रविष्टि का मतलब ही क्या है, एक, एक प्रविष्टि देना है। लेकिन जब आपको लाभ हानि समायोजन खाता खोलना हो तो आपको प्रविष्टियां देनी होगी। पहली प्रविष्टि आपके सामने किस चीज से रिलेटेड, पूंजी पर ब्याज, वेतन, कमीशन, ये तीनों साझेदारों के लिए इनकम है। और इनकम होने की वजह से आप जो प्रविष्टि करेंगे वो करेंगे PNL adjustment account DR to partners capital या करंट। आपको मैंने पहले वीडियो में बताया था करंट विधि का प्रयोग हम तब करेंगे जब स्थिर पूंजी विधि का हम प्रयोग करेंगे। आय पर ब्याज, आय पर ब्याज साझेदारों के लिए खर्चा है, इसलिए जस्ट इसकी ऑपोजिट उल्टी होगी, एंट्री होगी पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट डीआर या current account DR to PNL adjustment. Income आय होने पर, साझेदारों के लिए आय होने पर PNL adjustment account DR to partners capital, और साझेदारों के लिए एक्सपेंसेस खर्चा होने पर partners capital account DR to PNL adjustment. अंत में हम पीएनएल एडजस्टमेंट अकाउंट बनाएंगे, पीएनएल एप्रोप्रिएशन अकाउंट नहीं बनाएंगे, पीएनएल एडजस्टमेंट अकाउंट बनाएंगे। और जो भी शेष होगा उस शेष को लाभ हानि अनुपात में बांट दिया जाएगा। और लाभ होने पर आपकी क्या एंट्री होगी, PNL adjustment account DR to partners capital, और हानि होने पर इसकी विपरीत यानी उल्टी प्रविष्टि बनाएंगे। विपरीत प्रविष्टि क्या बनेगी, partners capital account DR.
Partners capital account DR to PNL adjustment, यानी जस्ट इसकी विपरीत प्रविष्टि होगी हानि होने पर। चलिए हम पीएनएल एडजस्टमेंट अकाउंट का एक बार प्रारूप देख लेते हैं। देखिए ये बिल्कुल आपको profit and loss appropriation account की तरह ही दिखाई दे रहा है, बस फर्क क्या है, यहाँ पर हम शुद्ध लाभ को नहीं दिखाएंगे। देखिए डेबिट साइड में to interest on capital, to salary और कमीशन, क्रेडिट साइड में इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग और बाद में प्रॉफिट या लॉस। मैक्सिमम इस खाते में लॉस होता है। यदि पूंजी खाते स्थिर पूंजी खाता विधि से बनाए जाते हैं तो लेखा पूंजी खाते के स्थान पर चालू खाते के माध्यम से किया जाएगा, यानी कैपिटल की जगह करंट अकाउंट का प्रयोग हम करेंगे। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, लेकर आए हैं हम आपके लिए एक प्रॉब्लम, एक क्वेश्चन जो आपको एकल प्रविष्टि विधि और लाभ हानि समायोजन खाता विधि को समझने में मदद करेगा। प्रश्न है, आर और एस और टी एक फर्म में साझेदार है, तीन साझेदार हमें दिए गए हैं, उनके पूंजी खातों के शेष 31 मार्च 2017 को, आपको 31 मार्च 2017 को शेष दिए हुए हैं। आर तथा लाभ का समायोजन करने के बाद इस प्रकार है, आर एक लाख पंद्रह हजार, एस सत्तर हजार तथा टी बयालीस हजार। वर्ष के खाते बंद करने के बाद ज्ञात हुआ कि पूंजी तथा आर पर 10% ब्याज की दर से ब्याज लगाना रह गया। उनके आर आर पंद्रह हजार, एस दस हजार, टी आठ हजार है, जिन पर ब्याज क्रमशः एक हजार, छह सौ और चार सौ रुपये बना। वर्ष का लाभ बिना पूंजी व आर पर ब्याज के समायोजन से पूर्व साठ हजार था। इस समायोजन के लिए जर्नल प्रविष्टियां दीजिए और लाभ हानि समायोजन खाता भी बनाइए। तो आपको इस प्रश्न में जर्नल प्रविष्टियां देनी है और लाभ हानि समायोजन खाता बनाना है। मेरे प्यारे बच्चों, ये सेकंड मेथड होगा क्योंकि प्रश्न में स्पष्ट है, लाभ हानि समायोजन खाता बनाइए। मेरे प्यारे बच्चों, एक बार आपने नोट की, आपको जो पूंजी खातों के शेष दिए हुए हैं ये 31 मार्च को दिए हुए हैं। इसका मतलब हुआ खाते बंद करने के बाद, खाते बंद करने के बाद हमें पूंजी खातों के शेष दिए गए हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, ये जो आपको पूंजी दी गई है एक लाख पंद्रह हजार, सत्तर हजार और बयालीस हजार, ये आपकी क्या हो गई, अंतिम पूंजी शेष, क्लोजिंग बैलेंस। तो आप लोगों को बता दूं, क्लोजिंग बैलेंस से हमें पहले ओपनिंग बैलेंस निकालना पड़ेगा। तो हम लिखेंगे calculation of ओपनिंग कैपिटल। हम सबसे पहले प्रारंभिक पूंजी ज्ञात करेंगे। कितने पार्टनर आपके? तीन। कौन कौन से? R S T, R S T. चलिए सबसे पहले आप क्या लिखेंगे? क्लोजिंग कैपिटल कितनी कितनी है? एक लाख पंद्रह हजार, सत्तर हजार, बयालीस हजार। एक लाख पंद्रह हजार, सत्तर हजार, बयालीस हजार। मेरे प्यारे बच्चों, इसमें हम क्या ऐड कर देंगे? ड्रॉइंग्स। क्लोजिंग कैपिटल में ड्रॉइंग्स को ऐड कर दिया जाता है और जो आएगा उसमें हम क्या लेस कर देते हैं? प्रॉफिट। ध्यान रहे मेरे प्यारे बच्चों, हमेशा पूंजी के प्रारंभिक शेष पर ही ब्याज दिया जाता है। यदि आपको प्रश्न में अंतिम पूंजी दी गई हो तो पहले आप प्रारंभिक पूंजी की गणना करेंगे और उस पर ब्याज देंगे। प्रारंभिक पूंजी की गणना करने के लिए आप क्या करेंगे? तो आपके क्लोजिंग कैपिटल होगी, उस क्लोजिंग कैपिटल में ड्राइंग को प्लस करेंगे और जो प्रॉफिट होगा उसे माइनस करेंगे। क्लोजिंग कैपिटल एक लाख पंद्रह हजार, सत्तर हजार, बयालीस हजार, ड्रॉइंग्स पंद्रह हजार, दस हजार, आठ हजार। हमने इनके क्लोजिंग बैलेंस में आहरण को प्लस कर दिया। लेस करना प्रॉफिट को, प्रॉफिट कितना है? साठ हजार और अनुपात कितना है? तीन दो एक। साठ हजार को तीन दो एक में हम बांट देंगे और लेस कर देंगे तो आपकी आ जाएगी one lakh sixty thousand forty thousand. ये आपकी क्या आ चुकी है मेरे प्यारे बच्चों? ओपनिंग कैपिटल। दैट्स क्लियर है। अब क्वेश्चन में हमें क्या देखना है कि हमें क्या क्या देना भूल गए। एक तो हमने पूंजी तथा आहरण पर 10% वार्षिक दर से ब्याज। सवाल को देखूं तो आहरण पर ब्याज तो आपको ऑलरेडी दिया हुआ है और पूंजी पर कितना परसेंट ब्याज निकालना है? 10%। पूंजी कितनी है आपकी? एक लाख साठ हजार चालीस हजार। तो आपका इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना हो जाएगा? दस हजार, छह हजार, चार हजार। आपको सबसे पहले क्या बनानी इनकी? जर्नल।
चलिए जर्नल बनाते हैं। सबसे पहले पूंजी पर ब्याज की। देखो हमने पहले ही पढ़ा है कि अगर आपका किसी प्रकार का पूंजी पर ब्याज, वेतन और कमीशन होगा तो प्रविष्टि होगी PNL adjustment account DR to partners capital, और आर एन पर ब्याज होगा तो प्रविष्टि होगी partners capital account DR to PNL adjustment. चलिए करते हैं। PNL adjustment account DR, partner capital कौन कौन हमारे? R capital, S capital, T capital. कितना कितना ब्याज आ रहा है? दस हजार, छह हजार, चार हजार, टोटल बीस हजार। इसी प्रकार आर एन पर ब्याज के लिए आपकी क्या प्रविष्टि होगी? एंट्री होगी R capital account D R, S capital account D R, T capital account D R to PNL adjustment. कितना कितना है? One thousand six hundred, four hundred, one thousand six hundred, four hundred, total two thousand. Clear है? अब आपको इसके बाद एक प्रविष्टि के लिए जगह छोड़ देनी है और बनाना क्या है? पीएनएल एडजस्टमेंट अकाउंट। सबसे पहले क्या क्या दिखाना है? Interest on capital R S T दस हजार, छह हजार, चार हजार, टोटल बीस हजार। आपको दिखाना है interest on drawing R S T एक हजार, छह सौ, चार सौ, दो हजार। टोटल लगाएंगे, बैलेंस निकालेंगे, हो गया आपको क्या लॉस कितना? एटीन थाउजेंड। किस किस में डिस्ट्रीब्यूट होगा? आर एस टी में। किस अनुपात में? तीन अनुपात दो अनुपात एक में। नौ हजार, छह हजार, तीन हजार, टोटल लगा देंगे बीस हजार और बीस हजार। इस प्रकार से आप इसका टोटल ज्ञात कर लेंगे। एंट्री क्या बनेगी आपकी? R capital D R, S capital D R, T capital D R to P N L adjustment कितना? नौ हजार, छह हजार, तीन हजार, अठारह हजार। तो इस प्रकार आप जब प्रविष्टियाँ लाभ हानि समायोजन खाता खोलकर विधि का प्रयोग करेंगे तो आप इसे सोल्व कर सकते हैं। आपको ओपनिंग कैपिटल क्यों निकालनी पड़ी? क्योंकि आपको प्रश्न में क्लोजिंग कैपिटल दी गई थी। देख सकते हैं हम प्रश्न में दी गई साझेदारी की पूंजी अंत की पूंजी है। पूंजी पर ब्याज की गणना करने हेतु वर्ष के आरंभ की पूंजी ज्ञात होनी चाहिए। तो हम सबसे पहले हमने यहाँ जबकि क्लोजिंग कैपिटल थी उसमें आर एन को ऐड करके प्रॉफिट को माइनस करके ओपनिंग कैपिटल निकाली और उस पर टेन परसेंट ब्याज निकाला। इसके बाद प्रविष्टियों की बात करें, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के लिए, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग के लिए और लॉस के लिए, और साथ ही आपको दिया हुआ है आपका पीएनएल एडजस्टमेंट, जहां पर आपने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को डेबिट में, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग को क्रेडिट में और जो लॉस हुआ था उसे क्रेडिट में डिस्ट्रीब्यूट किया। आपको पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाने को बोला जाए तो सबसे पहले आपने कैपिटल का बैलेंस एक लाख पंद्रह हजार, सत्तर हजार, बयालीस हजार दिखाया। आपका जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल था वो पीएनएल एडजस्टमेंट के नाम से क्रेडिट साइड दस हजार, छह हजार और चार हजार दिखाया जाएगा। आपके जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग थे एक हजार छह सौ, चार सौ और आपको जो लॉस हुआ था नौ हजार, छह हजार, तीन हजार, उसे दिखाकर बैलेंस शीट निकाल लिया जाएगा। तो इस प्रकार से आप आहरण पर ब्याज, पूंजी पर ब्याज देना भूल गए, जिसकी लाभ हानि समायोजन खाता विधि का आपने प्रयोग किया। अब देखिए, कभी-कभी आपको एक प्रविष्टि द्वारा भी इस समायोजन को करने के लिए कहा जा सकता है। ऐसी दशा में आप एक तालिका बनाएंगे और तालिका बनाकर इसका समायोजन करेंगे। जब प्रश्न में केवल एक समायोजन विधि का प्रयोग करने के लिए कहा जाए तभी आप इस विधि का प्रयोग करेंगे। चलिए तालिका को हम बाद में देखेंगे, मैं आपको समझा देता हूं। जो तालिका आपको एक प्रविष्टि विधि में बनानी है वो तालिका कुछ इस तरीके से होंगी। पर्टिकुलर आपके पार्टनर कौन कौन है, आर एस टी और एक कॉलम होगा आपका फर्म का। इनके भी आपको क्या करने हैं, दो दो पार्ट करने हैं। एक पार्ट होगा डी आर, एक पार्ट होगा सी आर आपके पास दो पार्ट होंगे। आप क्या क्या देना भूल गए? जैसे आप देना भूल गए इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। ये इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना कितना है? दस हजार, छह हजार, चार हजार। ध्यान रहे मेरे प्यारे बच्चों, हमेशा पूंजी पर ब्याज प्रारंभिक शेष पर दिया जाता है। अंतिम शेष दिया होने की वजह से हमने पहले प्रारंभिक शेष निकाला और उस पर ब्याज निकाला। ये साझेदारों के लिए आय है और आय होने की वजह से किस कॉलम में आएगा? सी आर कॉलम में। और फर्म के किस कॉलम में आएगा? डी आर कॉलम में। ये पूंजी पर ब्याज साझेदारों के लिए क्या है? इनकम है। और इनकम होने की वजह से ये साझेदारों के सी आर में और फर्म के डी आर में। इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग एक हजार, छह सौ, चार सौ, दो हजार। आर पर ब्याज फर्म के लिए इनकम और साझेदारों के लिए खर्चा है। खर्चा होने की वजह से ये डी आर में आ रहा है और फर्म के सी आर में। इसके बाद आप इसका टोटल लगाएंगे, किसका? फर्म के कॉलम का, बीस हजार, दो हजार। डिफरेंस कितना हो गया? अट्ठारह हजार। ये अठारह हजार हमने किस कॉलम में लिखा? सी आर कॉलम में। क्यों? क्योंकि डेबिट का जो टोटल था वो बीस हजार था, क्रेडिट का टोटल दो हजार था। दोनों को इक्वल करने के लिए हमने क्या कर दिया? लिख दिया। ये सी आर कॉलम में आया है, इसके जस्ट सामने आप लिखेंगे पी एन एल एडजस्टमेंट। किस रेशियो में करना है? Three ratio two ratio one. जो अठारह हजार है वो किस कॉलम में? सी आर में। यहाँ किस कॉलम में आ जाएगा? डी आर में। नौ हजार, छह हजार, तीन हजार। ये सभी साझेदारों में लाभ हानि अनुपात में बांट दिया जाएगा। इसके बाद हम क्या करेंगे? इसका टोटल लगा लेंगे। दस हजार, दस हजार, छह हजार छह सौ, छह हजार, तीन हजार चार सौ, चार हजार। क्लियर है? चलिए इन दोनों को अगर हम चेक करेंगे तो इन दोनों में कोई अंतर नहीं है। इन दोनों को हम चेक करेंगे तो छह सौ रुपये किस साइड में ज़्यादा है?
डी आर में। इन दोनों को चेक करेंगे तो छह सौ रुपये किस साइड में ज़्यादा है? सी आर में। समझ आ रहा है? हमने सबसे पहले इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को पार्टनर्स के सी आर में दिखाया क्योंकि उनके लिए इनकम है। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग को हमने पार्टनर्स के डी आर में दिखाया क्योंकि उनके लिए खर्चा है। बाद में हमने फर्म का टोटल लगाया, यहाँ पे 18,000 का डिफरेंस था, उससे हमने थ्री टू वन में डिस्ट्रीब्यूट किया और टोटल लगाया। ए आर वो इक्वल आ रहा है, S six hundred D R ज़्यादा है, T six hundred C R ज़्यादा है। तो यार जर्नल जो हमारी बन जाएगी आर एस डी आर में ज़्यादा है, S capital account D R, T C R में ज़्यादा है, टी कैपिटल, और अमाउंट आ जाएगा 600 और 600। जो जिस साइड ज़्यादा डी आर है तो हमने डी आर कर दिया, सी आर है तो हमने सी आर कर दिया। इस प्रकार से आप लाभ हानि समायोजन खाता विधि और एकल प्रविष्टि विधि का प्रयोग कर सवाल सोल्व कर सकते हैं। आप प्रश्न में देखेंगे कि अगर आपको एकल प्रविष्टि विधि का प्रयोग करने के लिए कहा जाए तो पहले आप स्टेटमेंट ऑफ फाइनल एडजस्टमेंट बनाकर एक प्रविष्टि ज्ञात करेंगे, और अगर आपको लाभ हानि समायोजन खाता विधि का प्रयोग करने के लिए बोला जाए पहले आप प्रविष्टियां बनाएंगे और लाभ हानि समायोजन खाता तैयार करेंगे। ध्यान रखने की इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आपको प्रश्न में अंतिम पूंजी दी गई है तो आप पहले प्रारंभिक पूंजी शेष ज्ञात करेंगे और इस प्रारंभिक पूंजी शेष के आधार पर ही होगी आपकी पूंजी पर ब्याज की गणना। तो मेरे प्यारे बच्चों, यह था आपका बंद साझेदारी बही खातों में समायोजन। अगले टॉपिक के साथ जल्दी ही हम आपके सामने आएंगे, बने रहें हमारे साथ।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा 12 में हिंदी विषय में कुंवर नारायण भाग दो।
बच्चों, यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं कुंवर नारायण जी की कविताओं को। तो हमने पिछले वीडियो में कुंवर नारायण जी की कविता कविता के बहाने का अध्ययन किया था। अब हम इनकी अगली कविता बात सीधी थी पर का अध्ययन करेंगे। तो चलते हैं कविता को पढ़ते हैं। बात सीधी थी पर, तो ये कुंवर नारायण जी की एक प्रसिद्ध कविता है। तो यहाँ पर कवि अपने बात को, एक सीधी बात को प्रस्तुत करना चाहता है, लेकिन जटिल भाषा के प्रयोग से उस बात का अर्थ स्पष्ट नहीं हो पाता है और उसका जो प्रभाव होता है वो खत्म हो जाता है। इसका केंद्रीय विचार यही है कि कवि को अपनी जो बात कहनी होती है उसको सीधी, सरल, सहज भाषा में प्रयुक्त करना चाहिए, किसी भाषा के चमत्कार में नहीं फंसना चाहिए। तो आइए इस कविता का अर्थ करते हैं। बात सीधी थी पर एक बार भाषा के चक्कर में जरा टेढ़ी फंस गई। तो कवि यहाँ पर कहना चाहता है कि वह जिस बात को अपनी कविता के रूप में व्यक्त करना चाहता था वो बहुत सीधी थी, उसका एक सीधा सा अर्थ था, लेकिन भाषा के चक्कर में, लेकिन कवि भाषा के प्रयोग के कारण उसको जटिल बनाता जा रहा था। अर्थात वह क्लिष्ट शब्दों को रखना चाहता था ताकि उसकी जो बात है वो प्रभावशाली लगे, लोगों को आकर्षित करे। तो उस भाषा के चक्कर में, जटिल भाषा के चक्कर में जरा टेढ़ी फंस गई। उस बात का जो सामान्य सा सरल सा अर्थ था, अब वह समझ में नहीं आ रहा था। तो भाषा के चक्कर में सीधी सादी बात क्या थी, कठिन हो गई। उसे पाने की कोशिश में भाषा को उल्टा पलटा तोड़ा मरोड़ा। जब कवि लिखता है तो बार बार शब्दों के हेर फेर करता है, उसे लगता है और आकर्षक बनाऊं और अच्छा कुछ करूं। तो यहाँ पर कवि ने क्या किया कि जब उसका अर्थ नष्ट हो गया तो उसे अर्थ को पाने की कोशिश में उसने उस कविता की भाषा को उल्टा पलटा तोड़ा मरोड़ा, मतलब शब्दों का संयोजन फिर से किया, वाक्य संरचना को बदला, शब्दों का उलट फेर किया, घुमाया फिराया, उसके वाक्य रचना को थोड़ा सा बदला, बहुत सारे संशोधन उसने अपनी भाषा में किए कि बात या तो बने या फिर भाषा से बाहर आए। कवि चाहता था या तो उसकी बात का अर्थ अच्छे से स्पष्ट हो जाए या फिर ये जटिल भाषा के चक्कर में जो उसकी कविता फंस गई है उससे वो बाहर आ जाए। लेकिन इससे भाषा के साथ साथ बात और भी पेचीदा होती चली गई। लेकिन कवि ने प्रयास तो किया, भाषा को उल्टा पलटा, शब्दों को इधर उधर किया, संशोधन किया, लेकिन फिर भी उसकी बात नहीं बनी। उसकी जो बात थी वो और भी पेचीदा और भी जटिल होती चली गई। कवि ने कविता के इस अंश में उन रचनाकारों पर मधुर व्यंग्य किया है जो अपनी कविता को प्रभावशाली बनाने के लिए क्लिष्ट भाषा का प्रयोग किया करते हैं। कवि कहता है कि वह जो बात पाठकों तक पहुंचाना चाहता था वह बिल्कुल सीधी और सरल थी, परंतु वह उसे प्रभावपूर्ण भाषा में व्यक्त करना चाहता था। भाषा को आकर्षक बनाने पर ध्यान देने के कारण उसकी बात की सरलता नष्ट हो गई। कवि ने बात की सरलता को नष्ट होने से बचाने के लिए भाषा में संशोधन किया, शब्दों को बदला और वाक्य रचना में फेरबदल किया। उसने प्रयास किया कि बात सरल बनी रहे तथा भाषा की क्लिष्टता और दिखावटी स्वरूप से छुटकारा मिले, परंतु इससे बात और भाषा और अधिक उलझती चली गई। विशेष कवि के अनुसार भाषा की सजावट पर अधिक बल देने पर कथ्य का संदेश और सहजता अस्पष्ट हो जाती है। सहज व सरल भाषा में भी भावों और विचारों को प्रभावशाली ढंग से व्यक्त किया जा सकता है। कवि का संदेश इस कविता के माध्यम से ये भी है कि कवि को अपने विचारों को सहज और सरल के माध्यम से ही व्यक्त करना चाहिए। अनुप्रास अलंकार व पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। चलो आगे देखते हैं इस कविता को और। सारी मुश्किल को धैर्य से समझे बिना मैं पेच को खोलने के बजाय उसे बेतरह कसता चला जा रहा था और अब बात का जो भाव अस्पष्ट हो रहा था तो कवि कोशिश कर रहा था, वो उसको धैर्य से नहीं समझ रहा था कि इसके सरल बनाने के लिए सहज और सरल शब्दों का प्रयोग करूँ। वो तो पेच को कसते हुए चले जा रहा था, जिस प्रकार पेच को हमें खोलना चाहिए वो उस पेच को कसता हुआ चला जा रहा था। तो यहाँ पर बात और पेच को एक जैसा बनाकर कवि ने प्रस्तुत किया है, एक शब्द चित्र सा प्रस्तुत कर दिया है। उसे बेतरह कसता चला जा रहा था, उसमें और क्लिष्ट भावों को भरता जा रहा था, क्लिष्ट शब्दों को भरता जा रहा था, क्योंकि इस करतब पर मुझे साफ सुनाई दे रही थी तमाशबीनों की शाबाशी और वाहवाह। कवि क्या चाहता है? कवि अपनी कविता की रचना क्यों कर, कवि अपनी कविता की रचना यह सोच के भी करता है कि उसकी कविता की वाहवाही होगी, उसको प्रशंसा प्राप्त होगी, तो उसके मन में तो तमाशबीनों की शाबाशी और वाहवाह चल रही थी और इस कारण वह अपनी भाषा को और क्लिष्ट किए जा रहा था, उसको आकर्षक बनाने के लिए उसमें और क्लिष्ट शब्दों का प्रयोग किए जा रहा था, उसको सरल नहीं बना रहा था। आखिरकार वही हुआ जिसका मुझे डर था। जोर जबरदस्ती से बात की चूड़ी मर गई। जिस प्रकार पेच को हम जोर जबरदस्ती से कसते हैं तो उसकी चूड़ी मर जाती है, तो वो जोर जबरदस्ती से भाषा को आकर्षक बनाने के लिए जब उसमें कठिन भाषा का प्रयोग कर रहा था तो उसकी बात का अर्थ ही खत्म हो गया। बात की चूड़ी मर गई, बात का अर्थ ही खत्म हो गया और वह भाषा में बेकार घूमने लगी। अब वह भाषा में बेकार घूमने लगी। जो बात वो कहना चाहता था, जब उसका अर्थ ही स्पष्ट नहीं है तो भाषा में किसी भी तरह से बेकार ही होगी। इस अंश में कवि क्लिष्ट शब्दों की कविता में अनुपयोगिता बता रहा है। कवि कहता है कि उसने सीधी सादी बात को व्यक्त करने के लिए आकर्षक और कठिन भाषा का प्रयोग करने की भूल, इससे कविता में निहित भाव अस्पष्ट हो गया। कवि ने इस कठिन समस्या पर धैर्यपूर्वक सोच विचार भी नहीं किया। उसे भाषा को सरल बनाना था, लेकिन वह उसे और कसता चला गया। कवि को उसके इस प्रयास पर तमाशा देखने वाले लोगों की प्रशंसा और वाहवाही करते नजर आ रहे थे। इससे भ्रमित होकर कवि भाषा के पेच को जबरदस्ती कसता जा रहा था। परिणाम स्वरूप उसका कथन निष्प्रभावी हो गया। जिस प्रकार पेच को जबरदस्ती कसने से उसकी चूड़ी मर जाती है। तो कुछ लोगों को भ्रम रहता है कि बात को पांडित्यपूर्ण क्लिष्ट भाषा में कहा जाएगा तो वह श्रोताओं को अधिक प्रभावित करेगी, उसकी प्रशंसा होगी। कविता की भाषा को सजाने के चक्कर में अपनी रचना को दुरूह और अप्रभावी बना डालता है। काव्यांश की शैली लाक्षणिक है, तो यहाँ पर व्यंग्य किया गया है।
हार कर मैंने उसे कील की तरह उसी तरह ठोक दिया। ऊपर से ठीक ठाक पर अंदर से न तो उसमें कसाव था, न ताकत। बात ने जो एक शरारती बच्चे की तरह मुझसे खेल रही थी, मुझे पसीना पोंछते देखकर पूछा, क्या तुमने भाषा को सहूलियत से बरतना कभी नहीं सीखा? तो जब बात को सरल बनाने का कवि प्रयास कर रहा था तो सरल तो वो बना ही नहीं रहा था। धैर्यपूर्वक उसके बारे में सोच ही नहीं रहा था, वो तो पांडित्यपूर्ण भाषा का प्रयोग उसमें किए जा रहा था। तो उसने क्या हुआ, वो अपने प्रयास में असफल रहा, उसकी बात अप्रभावी थी, उसका उसका अर्थ अभी समझ में नहीं आ रहा था। तो कवि ने क्या किया, हार कर मैंने उसे कील की तरह उसी जगह ठोक दिया। जिस पेज की ज़बरदस्ती कसने पर चूड़ी मर जाती है तो लास्ट में क्या किया जाता है, उस पेज को ठोक दिया जाता है। तो उसने भी भाषा में शब्दों को ज़बरदस्ती ठूंस दिया। ऊपर से ठीक ठाक पर अंदर से न तो उसमें कसाव था न ताकत। अब जो उसकी बात थी ऊपर से तो ठीक ठाक लग रही थी कि हाँ सही लिखा है, लेकिन न तो उसमें कोई प्रभाव था, न उसका कोई अर्थ व्यक्त हो रहा था, न ही वो आकर्षक लग रही थी। बात ने जो एक शरारती बच्चे की तरह मुझसे खेल रही थी, मुझे पसीना पहुँचते देखकर पूछा। जब कवि को समझ में आ गया था कि इसकी जो बात है वह प्रभावी नहीं है, तो वह परेशान होकर जब पसीना पहुँच रहा था तो बात ने जो कवि के जो भाव हैं, उसके मन के भावों ने उससे एक शरारती बच्चे की तरह प्रश्न कर लिया, क्या तुमने भाषा को सहूलियत से बरतना कभी नहीं सीखा? कवि से उसके भावों ने ही प्रश्न कर लिया, क्या तुमने भाषा को सहज और सरल रूप में व्यक्त करना नहीं सीखा? तो आइए इसका भावार्थ देख लेते हैं। कवि कहता है कि जब वह चमत्कारपूर्ण भाषा का प्रयोग करके भी अपने सरल मनोभावों को ठीक से प्रकट नहीं कर पाया तो निराश होकर उसने क्या किया, बाद में क्लिष्ट भावों को जबरदस्ती भर दिया। इससे वह पेच ऊपर से तो ठीक लगता था, परंतु अंदर से उसकी पकड़ में मजबूती और कसाव नहीं होता। इसी प्रकार क्लिष्ट भावहीन भाषा में व्यक्त मनोभावों में सौंदर्य नहीं होता, आकर्षण तथा पाठक को प्रभावित करने की शक्ति नहीं होती। अपनी असफलता पर कवि निराश था और बेचैन होकर बार-बार पसीना पूछ रहा था। यह देखकर उसके मन के भाव किसी शरारती बच्चे की तरह उसे छेड़ने लगे। उन भावों ने कवि से पूछा कि क्या वह अभी तक सरल भावों को प्रकट करने के लिए सरल भाषा का प्रयोग नहीं सीख पाया। यहाँ पर विशेष देख लेते हैं। भाषा भावानुकूल होनी चाहिए। पांडित्य प्रदर्शन हेतु क्लिष्ट, चमत्कारपूर्ण व बनावटी शब्दों का प्रयोग करना उचित नहीं है। उपमा अलंकार है और मानवीकरण अलंकार है। तो बच्चों, कुंवर नारायण जी की ये कविता बात सीधी थी पर का आज हमने अध्ययन किया। आशा है आपको समझ में आई होगी। अब आपका काम है इन दोनों कविताओं को याद करना। इससे अगले वीडियो में हम इनके प्रश्न उत्तरों को हल करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।
बच्चों, आज हमने पढ़ा है कक्षा 11 में अर्थशास्त्र विषय में निर्धनता, गरीबी की अवधारणा व कक्षा 12 लेखाशास्त्र विषय में बंद साझेदारी बही खातों में समायोजन तथा हिंदी विषय में कुंवर नारायण भाग दो। बच्चों, कल हम पढ़ेंगे कक्षा 11 में लेखाशास्त्र विषय में लेखांकन एक परिचय, अभ्यास प्रश्न व अंग्रेजी विषय में बुक हॉर्नबिल से the portrait of the lady भाग पाँच, कक्षा 12 लेखाशास्त्र विषय में अलाभकारी संस्थाओं के लिए लेखांकन।
बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं मिशन ज्ञान तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग UNICEF, Sterlite, Aid India Foundation एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है।
बच्चों, आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा? अपने सुझाव अवश्य दें। कार्यक्रम से संबंधित आपके सुझाव हमें ईमेल और डाक द्वारा भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है feedback dot Shiksha Darshan two zero two one at the rate Gmail dot com और डाक का पता है निदेशक Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur three one three double zero one.